आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विग्यान, भौतिक विग्यान और जी विग्यान के डाउट्स का करो सपाया। बस प्रशन के फोडो कीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरट विडियो सिलीशन पाओ, अभी राउटनोट करें। जिसका अवक्षेपन किस प्रकार होता है, जिंक धनायन जो है, H2S gas से प्राप्त सल्फाइड आयन से, अभिक्रिया करके किसके रूप में अवक्षेपित होता है, जिंक सल्फेट के, जिंक सल्फाइड के रूप में अवक्षेपित होता है, अब ये सल्फाइड आयन कहां स से प्राप्त होता है हमें H2S के वियोजित होगा तो ये एक दुर्बल अमल होता है हमें पता है अब यहां पर ज्यान देने वाली बात यह है कि H2S की वियोजिन से H प्लस आयन बन रहा है और NH4OH जो की शार है उसके वियोजिन से OH माइनस आयन बन रहा है ये दोनों आयन आपस में क्रिया करके किसमें परिवर्दित हो जाते हैं तो इसके कारण क्या होगा विलियन में H प्लस आयन की सांदरता क्या होगी घटेगी तो हमें पता है कि H2S के वियोजिन की मात्रा क्या होगी ये अभिक्रिया इस अभिक्रिया की सामने वास्ता अगर दिशा में इस्तापित होगी अतै NH4OH मिलाने के कारण NH4OH मिलाने के कारण H2S का वियोजिन बढ़ता है तथा इससे प्राप्त सल्फाइड आयन की सांदरता भी क्या होगी अधिक होगी और जिसके कारण क्या होगा जिंक सल्फाइड जिंक सल्फाइड जो है आसाने से अवक्षेपित हो सकता है तो यहाँ पे जो ammonium hydroxide मिलाने का कारण है वो सही कारण है इसका यह चार इसलिए मिलाया जाता है ताकि H2S का वियोजिन बढ़ाया जा सके अता इस प्रशन का जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल D पक्षचरी से बारवी से लेकर नीट IIT JE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड से जादर चातरों का भरोज़ा आज ही डाउन्ट करें डाउटने डाप या वच्छाप करें अपने सारे डाउट्स आच चार्सो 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 पर